हेलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम स्टॉक ऑपरेटर के बारे में जानेंगे जिसकी वज़े से जो एक नया निवेस तक होता है रिटेल इन्वेस्टर्स होता है सबसे ज़्यादा पैसे लूज करके स्टॉक मार्केट को फिट कर देता है और लॉंग टर्म इन्वेस हुआ है तो किसी को भी exempt करने का भी टाइम नहीं मिला है और दूसरा इस लिए को सारेडर लिंक है यह दूसरा स्टॉक है जिनमें कि स्टॉक जब बढ़ता है तो काफी तयजी से बढ़ता है लेकिन जब उसमें इंग生ीट होने का टाइम आता है तो कोई भी buyers मिलता ही नहीं है, volume बिल्कुल भी नहीं मिल पाता है, ऐसे stock को हम stock operator के द्वारा operate होते हैं, इन stocks में manipulator का बहुत ज्यादा रोल होता है, जिनमें की retail investor फस्ट जाती है, तीसरा example अगर देखें तो आप देखें इस stock में भी, जो burn pool cement है, यहाँ पे stock में तेजी तो आती है, लेकिन फिर जब गिरावट आती है, तो कोई भी exit का मौका नहीं मिलता है, बिसिकली इन stocks में stock का manipulation किया जाता है, उसको भी समझेंगे कि किस तरीके से होता है, हम किस तरीके से इसमें बच सकते हैं, और वीडियो के last में हम देखेंगे, एक list भी provide करेंगे, जिसमें की ऐसे 1000 stocks हैं, जिनसे की हमें एक retail investor को दूर रहना चाहिए, अगर आपके भी आप में कोई ऐसा stock है, जिसमें आपको ऐसा लगता है, कि इसमें बहुत ही जादा stock operator active रहते हैं, तो उन stocks को comment करके बताएं, जिससे कि हम और आप जैसे retail investor काफी उससे help ले पाएं और stock से दूर रहें, इस वीडियो को शुरू करें, उससे पहले अगर चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर ले, चलिए जानते हैं कि operators होते कौन हैं, operators market के participants ही होते हैं, ये कोई outsider नहीं होते हैं, लेकिन इनके पास जो होता है, बहुत ज़्यादा large amount of money होता है, जिसको के use करके वो stock market के price को manipulate करती हैं, एक खास group में ही खुद ही share को buy करते हैं, और खुद ही pre-determined price पे ब करते हैं, और जिससे कि एक retail investor attract होता है, इसकी तरहें, अक्सर वो large amount of money को use करके एक छोटी company के stock price को manipulate करती हैं, उसको करने के लिए अब जानते हैं कि वो क्या-क्या चीजें करते हैं, सबसे पहले वो brokers और जो stock market participants जिसको के operator कह रहे हैं, पहले से ही defined price पे आपस में ही share को buy और sell करेगा और volume create करने की कोशिस करेगा, जितनी जादी volume होगा, फिर उससे price जब बढ़ने लगता है, तो एक retail investors जो होता है, उसकी तरफ attract होता है, दूसरा operators उस company के बारे में fake news फैलाएगा, जिसका की target एक retail investors और immature investors होगा, तीसरा वो एक bulk message send करेंगे stock market के जो नए investors हैं, वहीं उ already experienced हैं, उनको इन सब चीजों के बारे में पता होता है, तो multi-bagger stocks के रूप में messages जाएंगे all over India, जिससे कि एक retail investor उसमें invest करने के लिए interested हो जाता है, और कुछ time पे जब stock के prices बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं, तो वो multi-bagger stock का conviction होता है, एक retail investor के अंदर आने लगता है, कुछ positive news भी फैलाए जाएगा analyst के द्वारा और साथ के साथ social media पे भी उसके बारे में कुछ comments और blog भी posted होंगे, algo trading को यूज करके operators technical setup को भी ऐसा दिखाएंगे कि ये actual में stock का price बढ़ने वाला है, काफी heavy volume के साथ में stock में price का moment हो रहा है, तो इनसे बचने का सबसे पहला तरीका है, कि जो so called multi-bagger stocks होते हैं, जिनमें बहुत ज़्यादा quick promises होते हैं, ऐसी छोटी company उसे बच के रहना है, दूसरा सबसे important तरीका है, कि जो छोटी company होती ये थम rule बना लें, कि जिनका revenue 1000 करोड से कम में है, वो हम एक नए investor के रूप में experience के तौर पे उस stock में invest नहीं करेंगे, तीसरा है, कि stock का जो price है, वो बढ़ता जा रहा है, लेकिन company का financial उसके price को support नहीं कर रहा है, fundamental support नहीं कर रहा है, stock का price 3 गुना हो जा रहा है, 4 गुना हो जा रहा है, लेकिन company का जो financial profit है, revenue है, वो 4 गुना 5 गुना नहीं हो रहा है, तो इससे आपको alert हो जाना चाहिए कि ये stock में manipulation हो रहा है तो ऐसे stocks में entry नहीं लेना है जिनके की financial performance improvement ना हो इनकी liability ना कम हो रही है जिनके profit में उतना increment ना हो रहा हो जितना की stock price बढ़ रहे हैं और चौथा है कि अगर आपको इन stocks से बचना है ऐसे stocks से तो आप nifty 50 और nifty next 50 इन 100 stocks में trade करें बाकी के 5000 stocks से दूर रहें क्योंकि जो छोटी कमपनिया होती है उनमें stock operator थोड़े पैसे यानि 50-100 करोड लगा के भी stock market को manipulate कर पाएंगे stock के price को manipulate कर पाएंगे लेकिन जो बड़ी कमपनियां होती है large cap में उनका manipulation करना आसान नहीं होता है क्योंकि उनके लिए बहुत ही ज़्यादा capital की जरूरत होती है तो वो मुश्किल होता है तो इनसे बचने का यही तरीका है कि आप जो है उन stocks से दूर रखे इस वीडियो के description में मैं आपको एक link दे दूँगा जिसमें कि हजार company के list हैं जिनमें की stock operator काफी ज्यादा active रहती है thank you for watching this video अगर वीडियो पसंद आया है तो like जरूर करें